SSTP classes में स्वागत है बच्चों, आप सभी कैसे हैं? अभी आप बारहवीं इतिहास चैप्टर फाइव YatriyonKeNajariye समाज के बारे में, उनकी समझ के बारे में पढ़ रहे हैं। आज मैंने बहुत ही प्रश्न लिया है, इब्न-बतूता और बर्नियर ने जिन दृष्टिकोण से भारत में अपनी यात्राओं के वृत्तांत लिखे थे उनकी तुलना कीजिए तथा अंतर बताइए। बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है। इब्न-बतूता और बर्नियर दोनों विदेशी यात्री थे। चलिए बच्चों उत्तर देखते हैं। उत्तर देखने के पहले आप हमारा चैनल जरूर लाइक सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, अच्छा लगे तो दोस्तों के बीच शेयर करना ना भूलें। पहले मैंने स-, पहले यहाँ सजाते हैं। इब्न-बतूता मोरक्को यात्री थे। इब्न-बतूता भारत आया तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में और किसके दरबार में आया बच्चों? सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में। और इन्होंने पुस्तक जो लिखे थे उस पुस्तक का नाम था रिहला। और फिगर में आप देख सकते हैं इब्न-बतूता को घोड़े पर सवार आ रहे हैं भारत। अब दूसरे यात्री हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि रिहला के लेखक कौन है? इब्न-बतूता। कब आया? तेरह सौ तैंतीस में। किसके दरबार में? सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के दरबार में। दूसरा है बर्नियर। बर्नियर जो थे फ्रांसीसी यात्री थे। फ्रांकुआ बर्नियर एक चिकित्सक थे, राजनीतिक थे, दार्शनिक थे तथा इतिहासकार थे। ये भारत आए सोलह सौ छप्पन ईस्वी में। ये भारत में रहे सोलह सौ छप्पन से सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में। दरबार इनका किसके दरबार में आए? शाहजहाँ। शाहजहाँ के ज्येष्ठ पुत्र दारा शिकोह के चिकित्सक के रूप में आए। शाहजहाँ के बड़े पुत्र का क्या नाम था बच्चों? दारा शिकोह। ये भी इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। कब आए? सोलह सौ छप्पन में। और इन्होंने जो महत्वपूर्ण पुस्तक लिखे travels in the Mughal empire. आप फिगर में देख सकते हैं कि बर्नियर को, फ्रांकुआ बर्नियर एक पेड़ के नीचे बैठे हैं, सुस्ता रहे हैं। चलिए आप डिटेल से उत्तर देखते हैं बच्चों। इब्न-बतूता और बर्नियर दोनों ही विदेशी यात्री थे। इन दोनों ने ही भारत में अपनी यात्राओं का वृत्तांत विस्तार से लिखे। दोनों के दृष्टिकोण, उनकी तुलना और अंतर इस प्रकार है। आप पॉइंट में बनाते हैं बच्चों, चूंकि ये दीर्घ उत्तरी है। देश और समय। इब्न-बतूता मोरक्को से चौदहवीं सदी में तथा फ्रांस, Francis Bernier फ्रांस से सत्रहवीं शताब्दी में भारत आए। इब्न-बतूता कब आए? चौदहवीं में। और Francis Bernier कब आए? तो सत्रहवीं शताब्दी में। दोनों ने ही भारत के विभिन्न क्षेत्रों की यात्रा की थी और उस समय आधार पर अपने वृत्तांत लिखे थे। दूसरा पॉइंट बनाया है बच्चों, प्रभाव। इब्न-बतूता भारतीय व्यवस्था से अत्यधिक प्रभावित होने के कारण उसने अपने यात्रा वृत्तांत में यहाँ की प्रशंसा की थी। परंतु Francis Bernier फ्रांस से आया था, जो एक उन्नत तथा बुद्धिजीवी परंपरा वाला देश था। इस कारण बर्नियर ने प्रत्येक भारतीय व्यवस्थाओं की फ्रांस से तुलना की थी और उसे यहाँ भारत की स्थिति को निम्न बताया था। इब्न-बतूता के विपरीत उसने भारत की अत्यंत गरीब तथा निरंकुश शासन करने वाला देश माना था, क्योंकि वो जो है फ्रांस का रहने वाला था। फ्रांस भारत से अच्छी स्थिति में था।
तीसरा पॉइंट है बच्चों, भूमि व्यवस्था। भूमि व्यवस्था, बर्नियर ने भारतीय भूमि व्यवस्था की कड़ो कड़ी आलोचना की थी। उसके अनुसार भारत की गरीबी के लिए जिम्मेवार राजकीय भूमि स्वामित्व सिद्धांत था। उसके अनुसार भारत में रेतीली और बंजर भूमि के कारण तथा श्रमिकों की आर्थिक स्थिति खराब होने से यहाँ अच्छी खेती नहीं होती थी। किसके अनुसार? बर्नियर के अनुसार। दूसरा कारण था भूमि पर किसानों के बजाय राजकीय नियंत्रण होने से किसान भूमि पर पूरा ध्यान नहीं देते थे। तीसरा कारण था अमीर तथा राजकीय पदाधिकारी किसानों से लगान लेने में उन पर अत्याचार करते थे। किसानों को मजबूरन पलायन करना होता था। ये सभी वर्णन जो है भूमि व्यवस्था यहाँ से संबंधित कृषि के बारे में जो है फ्रांकोआ बर्नियर ने किए हैं, फ्रांसिस बर्नियर ने किए हैं। जबकि इसके विपरीत इब्न बतूता ने कई फल सब्जियों का उल्लेख किया, जिससे कहा जा सकता है कि उसके अनुसार भारत में अच्छी खेती होती होगी। इब्न बतूता ने पान नारियल का विशेष रूप से वर्णन किया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि पान नारियल का विशेष रूप से वर्णन किसने किया, तो इब्न बतूता। अगला पॉइंट है बच्चों, सामाजिक वर्गीकरण। इब्न बतूता तथा बर्नियर ने हिंदू के सामाजिक वर्गीकरण का उल्लेख किया था। दोनों ने यहाँ की प्रथाएं, धर्म, त्योहारों का उल्लेख किया था। दोनों ने सती प्रथा का मार्मिक वर्णन किया था। बर्नियर ने समाज में अंधविश्वासों तथा तथा कुरीतियों के लिए ब्राह्मण वर्ग को दोषी ठहराया था। उसने राजपूत समूह का विशेष वर्णन किया था, जबकि इब्न बतूता के वृत्तांत में इसका उल्लेख नहीं है। दूसरी तरफ से इब्न बतूता ने दास प्रथा तथा डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण दिया था। दास प्रथा और डाक व्यवस्था का वर्णन किसने किया, तो इब्न बतूता ने, जो फ्रांसिस बर्नियर ने नहीं दिया था। पांचवा पॉइंट है राजनीतिक दृष्टि। इब्न बतूता के समय मोहम्मद बिन तुगलक भारत का शासक था। उसकी दानशीलता तथा बतूता के दिल्ली के काजी पद पर नियुक्त होने पर बतूता सम्राट का प्रशंसक बन गया था। स्वाभाविक है कि काजी बनने के बाद वो राजा का जो है प्रशंसा करेंगे। मोहम्मद बिन तुगलक द्वारा दौलताबाद की स्थापना तथा उस नगर की वैभव की बतूता ने बहुत ही प्रशंसा की थी। बर्नियर के समय मुगल दरबार में राजगद्दी के लिए षड्यंत्र हो रहा था तथा शाहजहां के उत्तराधिकारी के लिए युद्ध की स्थिति थी। दारा के चिकित्सक होने के कारण बर्नियर ने मुगल शाही सदस्यों का सही वर्णन किया था, क्योंकि वह मुगल दरबार में था। उसके अनुसार मुगल राजकुमारों की शादी में कठिनाई होती थी, क्योंकि वह व्यक्ति भी गद्दी के लिए दावेदार हो सकता था। अगला पॉइंट है बच्चों, लास्ट पॉइंट है, छठा पॉइंट व्यापारियों के बारे में।
Francis Bernier ने नगर के शिल्पकारों और व्यापारियों के बारे में विस्तार से वर्णन किए हैं। उसके अनुसार शिल्पकार, व्यापारी ये सभी आलसी थे। भारत में अनेक हस्त उद्योग थे जिनके उत्पादन की विदेशों में मांग थी। वह नगरों के वैभव तथा बड़े बड़े कारखानों का उल्लेख करते हैं। बर्नियर ने विभिन्न प्रकार के व्यवसाय के लोगों का वर्णन किए हैं, जैसे चिकित्सक, अध्यापक, अधिवक्ता, चित्रकार, वास्तुविद, संगीतकार, सुलेखक इत्यादि। व्यापारी अक्सर मजबूत सामुदायिक अथवा बंधुत्व के संबंधों से जुड़े होते थे और अपनी जाति तथा व्यावसायिक संस्थाओं के माध्यम से संगठित रहते थे। पश्चिमी भारत में ऐसे समूहों ऐसे समूहों को महाजन कहा जाता था। यहाँ करता नहीं होगा बच्चों, था। और उनके मुखिया को सेठ कहा जाता था। Ibn-Batuta ने इसका वर्णन नहीं किया। इस प्रकार ये कैसा लगा वीडियो कमेंट में हमें ज़रूर बतावें बच्चों। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।